नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Allrounder भाई YouTube चैनल पर मेरा नाम है सुनील कुमार और आज हम बनाने वाले हैं Adobe Illustrator के अंदर Low Poly Image जिसके लिए हम यूज करने वाले हैं इस Sample Image की तो टाम रवेस्ट करते वे चले दोस्तों शुरू करते हैं सबसे पहले इसको मैं open कर लेता हूँ open with Adobe Illustrator Image open हो जाने के बाद थोड़ा सा zoom out करता हूँ then मेरा जो artboard है वो image से थोड़ा छुटा है तो इसके लिए मैं artboard tool यूज करूँगा then size इसका थोड़ा large कर देता हूँ और इस layer को lock कर दूँगा then create a new layer lock volume में मैं बता दूँ के इसमें triangle shapes का इस्तमाल किया जाता है तो triangle shapes बनाने के लिए हम pen tool का इस्तमाल करेंगे P press करने पर या फिर toolbox के अंदर आपको यहाँ pen tool जिसकी shortcut की है P आपको मिल जाएगा इसके बाद जाएंगे fill में और fill को कर देते हैं none then outline में जाएंगे और outline का color मैं रख लूँगा light green क्योंकि light green जो है वो body पर आसानी से highlight हो जाता है जहां तक outline यानि के stroke की अगर मैं amount यानि के मोटा ही अगर मैं कहूं तो 0.25 हम रखेंगे और इसके बाद शुरुआत करेंगे एक आंख से मैंने जो photograph select करी है वो काफी blur है और यही एक तरह से challenging point होता है क्योंकि इसी art के जरीए हम इसकी quality बहुत ही अच्छी दिखा पाएंगे so first यह triangle मैंने create कर दिया then इसी तरीके से आपने सभी triangles create करने है लेकिन ध्यान रखना है कि यह सभी triangles आपस में एक दूसरे के edges के साथ connect होने चाहिए अगर आपने किसी path को या किसी anchor point को change करना है तो इसके लिए direct selection tool जिसकी shortcut की है A का इस्तमाल कर सकते हो और किसी भी anchor point को select करके उसे move कर सकते है direction दे सकते हैं बस इसमें एक चीज का ध्यान रखना कि हर बारी आपका जो object है वो new create होना चाहिए तो इसके लिए आपको जब एक new object create करना है जो आपने previous object बनाया था उसके किसी भी anchor point पर click नहीं करना second time और third time में आप उस anchor point को select कर सकते हो अगर आपका कोई point इस तरीके से curve हो जाता है तो आप easily उस point को select करके convert selected anchor point to corner पर click कर सकते हो तो उससे वो curve खतम हो जाएगा इसमें भी हलका सा curve आ रहा है तो इसको भी select करके straight कर देंगे तो tracing करते टेम आपने ध्यान लखना है कि इस type के curve नहीं create होने चाहिए कर दो आपका कर देंगे कर दो कि आपका है झाल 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 झाल